इस video में कोटक का जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट आप कैसे ओपन करेंगे घर बैठे मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन, इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। यदि आप भी कोटक का zero balance saving account online open करना चाहते हैं तो सही वीडियो पर आए हैं। और इस अकाउंट में कोई भी आपको मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं लगेगा, तो आपको यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। यदि आप 0 रुपया रखते हैं तो भी आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं तो सिर्फ मोबाइल फ़ोन से घर बैठे ऑनलाइन ओपन कर पाइएगा। आपको इस वीडियो के डिप्लीकेशन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके फ्री में अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं, वो भी घर बैठे ऑनलाइन। तो सबसे पहले करना क्या है कि आपको लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर आप अपना जीमेल आईडी डाल दीजिएगा, आपका जो भी पिन कोड होगा उस पिन कोड को डाल दीजिएगा। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा ओपन now का, तो आपको ओपन now पर क्लिक कर देना है। अब कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ रहा है, तो आपको समझ लेना है कि आपके जो पिन कोड यहाँ पर डाले हैं उस पिन कोड पर कोई भी कोटक का बैंक नहीं है, उस एरिया में कोई भी कोटक महिंद्रा का बैंक नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ से बैक कर देना है और गूगल को आपको ओपन करना है और उसके बाद सर्च कीजिए नियर बाई Kotak Mahindra bank. उसके बाद यहाँ पर बहुत सारा आपको बैंक देखने को मिल जाएगा जो आपके नियर बाई में होगा। तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाले को ओपन कर लेना है। ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको बैंक का यहाँ पर जो भी एड्रेस होगा एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और इसी का पिन कोड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसी पिन कोड को यूज करके आप वहां पर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जो आपका अकाउंट ओपन होगा इसी ब्रांच के अंदर में ओपन होगा। यदि आपके एरिया में कोई कोटक महिंद्रा बैंक नहीं है तो अपने आसपास के कोटक महिंद्रा बैंक आपको चेक कर लेना है गूगल से और उसी एड्रेस का पिन कोड आपको यूज करना है और एड्रेस यूज करना है। उसके बाद आपका कोटक महिंद्रा बैंक में अकाउंट ओपन ऑनलाइन हो जाएगा। उसके बाद जो आप जीमेल आईडी दीजिएगा उसी जीमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद ऑटोमेटिक आपका कुछ इस तरीका का ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पर अपना जो पैन कार्ड का नंबर है उस पैन कार्ड का नंबर डाल देना है, यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर दो बॉक्स मिलेगा, इन दोनों बॉक्स को आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, उसके बाद प्रोसेस टू वेरीफाई पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरीका का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर जो नाम होगा पैन कार्ड पर वो नाम दिखाई दे देगा, यहाँ पर जो पैन कार्ड का नंबर है वो दिखाई दे देगा। आपको यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपके इस आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी पे एक OTP आएगा 6 अंक का, उस OTP को आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी आपका काम होगा उस काम को आपको सेलेक्ट करना है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट सेलेक्ट कीजिएगा, आप कोई प्राइवेट जॉब करते हैं तो प्राइवेट जॉब आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मेजर ऑफ इनकम सोर्स आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आपका कौन सा इनकम सोर्स है, यानी आपका खुद का इनकम है या फैमिली इनकम है। उसके बाद मंथली जो इनकम होती है वो यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है कि आप सिंगल है कि शादीशुदा है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना फादर का नाम डाल देना है जिनका भी अकाउंट बना रहे होंगे।
उसके बाद उनका मदर्स का नाम, जिनका भी अकाउंट बना रहा है उनके मदर का नाम, उसके बाद फिर से यहाँ पर उनका मदर्स के नाम डाल देना है। प्रोसेस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड पर एड्रेस होगा उस एड्रेस को यहाँ पर ले लेगा। बट आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा this address is not services, तो आपको यहाँ पर नया एड्रेस का एक ऑप्शन आएगा, आपको नया एड्रेस ऐड करना होगा। जो आप शुरुआती में पिन कोड डाले थे उसी पिन कोड का एड्रेस आपको यहाँ पर डालना है। तो मेरा आप देख लीजिए इस आधार कार्ड के एड्रेस पर मेरा यहाँ पर सर्विसेज नहीं है, यानी कोटक बैंक नहीं है मेरे एरिया में। मेरे एरिया में जो आधार कार्ड पर एड्रेस है, तो मैं यहाँ पर दूसरा एड्रेस आसपास के एड्रेस को इंटर किया था, तो उसी एड्रेस को यहाँ पर आपको ऐड कर देना है। और एड्रेस ऐड करते समय आपको एड्रेस में लास्ट में आपको अपना मोबाइल नंबर ऐड कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपको ओरिजिनल पैन कार्ड का आपको यहाँ पर टेक फोटो पर क्लिक करके फोटो अपलोड कर देना है। फिर दूसरे नंबर पे आपको यहाँ पर एक सेल्फी अपलोड करना है। आपको तीसरे नंबर पे आपको एक सिग्नेचर करके आपको सादा पेपर पे अपलोड करना होगा। जिस तरीके से आपके पैन कार्ड पर सिग्नेचर है उसी तरीके से आपको सिग्नेचर करना है। और यहाँ पर टेक फोटो पर क्लिक करके उस फोटो को अपलोड करना है। एक अपना सेल्फी अपलोड कर दीजिएगा और जो भी आपका ओरिजिनल पैन कार्ड हो उसे अपलोड कर दीजिएगा फोटो खींच के। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, आपको अकाउंट नंबर दे दिया जाएगा। उसके बाद उसको स्क्रीनशॉट ले लेना है। फिर से आपको यहाँ से बैक आ जाना है, प्ले स्टोर पर जाना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है कोटक बैंक। इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूसरे नंबर पे मिल जाएगा। कोटक बैंक का ओरिजिनल ऐप है, तो आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। ओपन करने के बाद जो भी परमिशन मांगता है उस परमिशन को अलाउ कर दीजिएगा, सेलेक्ट कर लेना है। दो ऑप्शन है, आपको दूसरे नंबर पे क्लिक कर देना है I already have a account पर। उसके बाद जो भी परमिशन मांगता है उसे अलाउ कर देना है। उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर आप दिए थे वो मोबाइल नंबर आपके कौन सा सिम में लगा है, सिम 1 में या सिम 2 में। मेरा सिम 1 में लगा है तो सिम 1 पर मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर SMS के द्वारा आपका अकाउंट वेरीफाई हो रहा है, तो वेरीफाई your number पर मेरा ऑप्शन आ चुका है। देखिए मैं यहाँ पर सेव पर मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पर मेरा वेरीफाई सक्सेसफुल हो चुका है। आपका अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई का ऑप्शन भी आ चुका है, तो आप यहाँ पर देख लीजिए। उसके बाद I agree पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको एक एमपिन बनाना होगा, जो एमपिन आपको याद रखना होगा 6 अंक का, तो आपको एमपिन बना लेना है और इस एमपिन को आपको याद रखना है। यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक भी लगा सकते हैं, तो मैं यहाँ पर नहीं लगाना चाहता हूँ तो नो पर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर मेरा अकाउंट आ चुका है। उसके बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा आपको अकाउंट में। देखिए मेरा अकाउंट 70% बन चुका है, बट आपको यहाँ पर एक डिपॉजिट करना होगा अकाउंट में। 10-5 रुपये आपको डिपॉजिट कर देना है किसी भी फ़ोन पे अकाउंट से। उसके बाद कंप्लीट फुल अकाउंट आपको यहाँ पर बिगिन पर क्लिक करके आप फुल KYC कर सकते हैं घर बैठे। आपको यहाँ पर फुल KYC begin पर क्लिक करना है, स्टार्ट वीडियो KYC पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए।
और आपके पास एक सादा पेपर होना चाहिए जिस पर आपको साइन करना होगा और आपको ओरिजिनल आधार कार्ड लेना होगा। उसके बाद आप इस वीडियो KYC को ऑन करके आप वीडियो KYC घर बैठे मोबाइल से कर लीजिएगा। जो जो सवाल इस वीडियो कॉल पर टीम वाले पूछेंगे उसका सवाल आपको आंसर सही सही देना है और आपको किसी का सहारा नहीं लेना है। वहाँ पर आपका कोई भी शोर शराबा नहीं हो तो जाकर आपका यहाँ पर वीडियो KYC successful हो जाए।